ये कॉमन वुल्फ स्नेक जिसको सांखड़ बोलते हैं, ये ज़्यादातर घर में रहता है। देखिए इसको, अभी ये छोटा सा बच्चा है, ओह देखिए काट लिया अभी बहुत ज़ोर से। इसके काटने से कुछ नहीं होता है। ये <clears throat> Nonvinamous सांप है। ये छोटा सा बच्चा है, इसको कोई घबराए नहीं। देखिए कॉमन वुल्फ स्नेक जिसको सांखड़ बोलते हैं, अभी तुरंत हमको यहाँ काटा था। तो इसको काटने से कुछ नहीं होता है, इसका स्वभाव है काटना। और ये अक्सर घर में रहता है, छोटा सा बच्चा है। देखिए अभी भी काटने की कोशिश कर रहा है। इसके ना ही जहर होता है इसमें ना ही कुछ। घर में ज़्यादातर रहते। अभी अचानक रात में आ रहे थे तो देखे, अभी इसको पकड़े हैं, अभी उधर जाके जंगल में छोड़ेंगे। ज़्यादातर घर में रहता है, तो इसको कितना भी अगर घर से भगाइएगा तो ये घर में फिर से आ ही जाएगा। <clears throat> देखिए कॉमन वुल्फ स्नेक, सांखड़ जिसको बोलते हैं, छोटा सा बच्चा है। इसको ना ही जहर होता है ना ही कुछ। अगर किसी को सांप दिखे तो कृपया करके उसे मारे नहीं, उसे जंगल में छोड़ने का प्रयास करें। पर्यावरण के लिए सांप बहुत ही अच्छा है। देखिए अपना जीभ निकाल रहा है, छोटा सा कितना अच्छा बेबी है, कॉमन वुल्फ स्नेक बेबी। ये बहुत ही खूबसूरत सांप है। बिहार के अररिया ज़िला में फारबिसगंज एवं नरपतगंज में आने वाले सभी से अनुरोध है, सभी भाइयों से, कि जहाँ भी सांप दिखे तो उसे कृपया करके मारे नहीं, हमें बुलाएं, हम आएंगे, उसे Rescue करेंगे और जंगल में छोड़ेंगे। <clears throat> हमारे चैनल Adarsh Snake Rescue को सब्सक्राइब करें, उसको आने वाले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि उसमें बहुत सारी जानकारी रहती है सांप के बारे में। क्योंकि अक्सर देखा गया है कि सांप काटते ही इंसान डर से मर जाते हैं, तो डरना नहीं है, सांप से डर नहीं है, सांप के नाम से डर है। अगर कोई भी सांप काटे तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं, ओझा धामी के पास ना जाएं। जैसे अगर ये काट लिया, ये अभी तुरंत हमको काटा था, ये Nonvinamous है, इसमें जहर नहीं होता है, तो कोई बहुत सारे आदमी डर से मर जाते हैं। तो सबसे पहले उसे दिलासा देना है और सरकारी हॉस्पिटल लेके जाना है, कोई ओझा धामी के पास नहीं जाना है। देखिए इसको अभी जंगल में इधर छोड़ देंगे, बगल में घर में था, घर से इसको निकाले हैं अभी, सब डर गया था, बेबी स्नेक है। देखिए जा रहा है, नजदीक नजदीक नजदीक।
Berapa tam chan, berapa tam.
ये भी जंगल जाएगा, जंगल की तरफ जाएगा। जाओ जाओ जंगल में जाओ।
मन
सभी से अनुरोध है कि सांप को दिखे तो उसे मारे नहीं, और कोई भी सांप काटे तो तुरंत सरकारी हॉस्पिटल जाएं। कोई भी सांप काटे तो तुरंत सरकारी हॉस्पिटल जाएं। और सांप से डर नहीं है, सांप के नाम से डर है, क्योंकि अगर बिना जहरीला वाला सांप काटता है और वो ओझा धामी के पास जाते हैं, झाड़ फूक के वो ठीक हो जाते हैं, तो आदमी को अंधविश्वास हो जाता है। लेकिन अगर उसी के जगह जहरीला सांप काट लेता है और ओझा धामी के पास चले जाता है तो उसके वो कुछ नहीं कर पाता और वो मर जाते हैं। तो कोई भी सांप काटे, सबसे अनुरोध है कि सरकारी हॉस्पिटल जाएं, वहाँ एंटी वेनम मिलता है सांप के विष के लिए। अभी हमको यहाँ काटा है, अभी इसको अच्छा सिर्फ धो लेंगे, इसमें जहर नहीं होता है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। और सबसे अनुरोध है कि सांप बचाएं, कहीं भी कोई जानवर दिखे तो उस पर अत्याचार ना करें, उसे बचाएं। पर्यावरण के लिए कोई भी जानवर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमारे चैनल Adarsh Snake Rescue को सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।